Hello friends, welcome to sahosoft solutions. दोस्तों, आप Angular 16 का full tutorial सीरीज को फॉलो कर रहे हैं। जैसा कि सीरीज के पिछले वीडियो में हमने ये देखा कि प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर क्या होता है Angular के अंदर, मतलब Angular का प्रोजेक्ट हम क्रिएट करते हैं तो उसका स्ट्रक्चर क्या होता है, कौन कौन सा फाइल क्रिएट होता है, कौन कौन सा फोल्डर क्रिएट होता है, किसका रेफरेंस कहाँ पर होता है, इन सब चीज़ों को हमने बहुत अच्छे तरीके से कवर किया पिछले वीडियो में। और वहाँ पर हमने एक टॉपिक बोला था कि हम अगले वीडियो में आपको समझाएंगे कि package dot JSON file और package lock dot JSON file का क्या रोल है, क्यों इंपॉर्टेंट है। वही चीज़ आज आपके लिए सामने लेकर आया हूँ। और आज हम देखेंगे इस वीडियो में कि package dot JSON file और package lock dot JSON file का क्या रोल है, इसके अंदर क्या होते हैं। तो इसको हम थोड़ा सा आउट ऑफ स्कोप भी समझेंगे। इसके अंदर बहुत सारे चीज़ ऐसे होते हैं जो एक्सपीरियंस लेवल पर आपसे पूछे जाते हैं इंटरव्यू में। तो आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको बिना स्किप किए अच्छे से देखिए, क्योंकि इंटरव्यू पर्पस से लिए भी ये बहुत ज़रूरी है और एक्सपीरियंस लेवल से पूछा ही जाता है, जो मैं आज की वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो Tutorial को। तो हम देखने वाले package json file और package lock dot JSON file. देखिए, कुछ थ्योरेटिकल पार्ट में लिख रखा है कि जो भी एनपीएम प्रोजेक्ट्स होते हैं, जैसे आपके Angular का हो चाहे रिएक्ट का हो, जो एनपीएम थ्रू चलते हैं, वहाँ पर ये दोनों फाइल जरूर मिलते हैं। ठीक है, package dot JSON file और package lock dot JSON file, इसके बारे में मैंने थोड़ा सा डिफाइन कर रखा है। हालांकि मैं आप लोगों को प्रोजेक्ट में लिए चलता हूँ और वहाँ पर अच्छे से डिस्क्राइब करके समझाता हूँ, एक एक पॉइंट को बताता हूँ क्या रोल है इसका। ठीक है, चलिए चलते हैं आप प्रोजेक्ट में और वहाँ पर अच्छे तरीके से इन दोनों फाइल को समझते हैं। तो पिछले वीडियो में हमने इसी प्रोजेक्ट के बारे में सारे फोल्डर और फाइल के स्ट्रक्चर के बारे में हमने समझा था। तो यहाँ पर देखिए दो फाइल है, package dot JSON file और package lock dot JSON file. ठीक है, तो यहाँ पर मैंने आप लोग को समझाने के लिए ये बोला था कि अगले वीडियो में क्यों समझाएंगे। देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट फाइल है दोनों फाइल। तो इसको समझने के लिए अच्छे से समझिए कि जब भी हम कोई प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं तो बहुत सारे पैकेजेस इंस्टॉल होते हैं। कौन इंस्टॉल करता है? एनपीएम, जो पिछले वीडियो में भी मैंने बता रखा था। और उन सारे पैकेजेस के फोल्डर को कहाँ कंटेन करके रखता है बताइए? वो रहता है एनपीएम मॉड्यूल के अंदर। ठीक है, एनपीएम मोड सॉरी नोड मॉड्यूल के अंदर। तो नोड मॉड्यूल के अंदर देखेंगे तो बहुत सारे फोल्डर आपको दिखेंगे। ये सारे पैकेजेस हैं और इन सारे पैकेजेस का रेफरेंस रखता है package dot JSON file और package lock dot JSON file. तो आपको यहाँ पर दिख रहा है कि यहाँ पर तो बहुत सारे पैकेजेस हैं, आपको दिख भी रहा होगा बहुत सारे पैकेजेस हैं, और यहाँ पर package dot JSON file के अंदर बस इतने ही सारे पैकेज बने हुए हैं। तो बाकी सारे पैकेजेस का रेफरेंस कहाँ गया? तो बाकी सारे पैकेजेस का रेफरेंस आपको package lock dot JSON file के अंदर है। देखिए, इसको आप देखिएगा तो बहुत सारे पैकेजेस का पाथ दिया हुआ है यहाँ पर और वर्जन। ठीक है, देखिए इतने सारे, जितने सारे फोल्डर मिलेंगे इधर सारे पैकेज मिल जाएंगे। तो अब इसको समझिए सबसे पहले package dot JSON file को।
इसमें देखिए सबसे ऊपर आपके प्रोजेक्ट का नेम दिया हुआ है, वर्जन का नेम दिया हुआ है, स्क्रिप्ट कुछ लिखे हुए हैं, ठीक है। एनजी मतलब एंगुलर का है, स्टार्ट मतलब एनजी सर, बिल्ड करने के लिए एनजी बिल्ड, सब कुछ बताऊंगा आगे। एनजी टेस्ट टेस्टिंग के लिए होता है, सारे स्क्रिप्ट लिखे हुए हैं जो आपको आए दिन काम आते हैं जब प्रोजेक्ट पर काम करते हैं, ठीक है। उसके बाद दो सेक्शन बना हुआ है, एक डिपेंडेंसीज और एक डेव डिपेंडेंसीज, ठीक है। डिपेंडेंसीज में क्या लिखा हुआ है कि कुछ पैकेजेज और उसके पैकेजेस के वर्जन, ठीक है। तो डिपेंडेंसीज मतलब क्या होता है कि जब आप एप्लीकेशन को अपने प्रोडक्शन पर रखेंगे, प्रोडक्शन सर्वर पर जब एप्लीकेशन को बिल्ड करेंगे और उसको प्रोडक्शन सर्वर पर रखेंगे, जैसे कोई भी एप्लीकेशन होता है आप जब बनाते हैं तो डायरेक्टली यहाँ से तो एक्सेस होगा नहीं, अगर वर्ल्ड वाइड दिखाना है तो जैसे sahosoft डॉट कॉम का एक्सेस करते हैं तो हमने उसको सर्वर पर रख रखा है, वहाँ से लोग उसको एक्सेस करते हैं। एक डोमेन होता है, डोमेन का डीएनएस सिंक करते हैं, वर्चुअल डायरेक्टरी से एक सर्वर होस्टिंग सर्वर लेते हैं, वहाँ पर उस कोड को रखते हैं, उसे डीएनएस सिंक करते हैं। तो जैसे हमारे डीएनएस से कोई हिट करता है तो उस सर्वर होस्टिंग सर्वर से कोड लाकर दिखाता है आपको। तो उस तरीके से जब इसको रखते हैं तो होस्टिंग सर्वर पर इन सारे पैकेजेस की जरूरत पड़ेगी, ये डिपेंडेंसीज के अंदर बता रहा है। और डेव डिपेंडेंसीज के अंदर बता रहा है कि आपको डेवलपमेंट करते टाइम इतने सारे पैकेजेस की जरूरत पड़ेगी, और इन सारे पैकेजेस कहाँ पर हैं, नोड मॉड्यूल के अंदर अवेलेबल हैं, इंस्टॉल हो चुके हैं। तो अब यहाँ पर समझिए कि यहाँ पर बहुत कम पैकेजेस का नेम लिखा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर बहुत सारे फोल्डर बने हुए हैं। तो बाकी सारे फोल्डर्स का जो रेफरेंस है यहाँ पर है। कैसे, अब देखिए मान लीजिए कि यहाँ पर मेन मेन पैकेजेस का रेफरेंस दिया हुआ है, मेन जैसे सी एल आई है, तो जब सी एल आई, एक पॉइंट बता रहा हूँ, मेन मेन पैकेजेस का रेफरेंस यहाँ पर रखा हुआ है और बता रहा है कि ये इस ये सी एल आई इस वर्जन का है, ठीक है। तो जब इस सी एल आई को इंस्टॉल कर रहा होगा, ठीक है, एन पी एम, तो उसको पता चला कि सी एल आई को काम करने के लिए दस और या बारह और पैकेजेस की जरूरत है, तो उन सारे पैकेजेस को भी इंस्टॉल करेगा, मतलब इसका डिपेंडेंट पैकेज, डिपेंडेंसीज, ठीक है। अब उन डिपेंडेंसीज का भी कोई डिपेंडेंसीज है तो उसको भी इंस्टॉल करेगा, और उनका भी डिपेंडेंसीज का भी डिपेंडेंसी तो उसको भी इंस्टॉल करेगा। एक एक यहाँ पर मेन पैकेज दिया, ठीक है, उन सारे पैकेज, इन सारे पैकेजेस का डिपेंडेंसी, डिपेंडेंसीज का डिपेंडेंसी सबको इंस्टॉल करके इसमें फोल्डर बना देगा, और ठीक है, उन सबका रेफरेंस यहाँ पर रखेगा। जैसे मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पर सी एल आई कॉपी करता हूँ तो सी एल आई तो यहाँ पर एक ही जगह दिख रहा है, सी एल आई और कंपाइलर सी एल आई, ठीक है। और यहाँ पर आप सर्च करेंगे तो देखिए सी एल आई कितने जगह दिखेगा, कि उसके डिपेंडेंसी डिपेंडेंसी देखिए एटी सेवन टाइम दिखेगा आपको। देखिए यहाँ पर कहाँ कहाँ दिख रहा है, नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाइए, आपको दिखाता हूँ। देखिए प्री डिपेंडेंसीज सी एल आई का, कंपाइलर वाले का, ठीक है। यहाँ पर देखिए सी एल आई इंस्टॉल हुआ है। अब सी एल आई इंस्टॉल हुआ है तो देखिए इसके डिपेंडेंसी के पैकेज कितने हैं, देखिए इतने सारे डिपेंडेंसीज ये भी इंस्टॉल हुए हैं, इनका भी फोल्डर बना हुआ है, तो इसलिए वहाँ पर फोल्डर बहुत सारे बन जाते हैं इनके। अगर इसको सर्च करिएगा तो इस डिपेंडेंसीज का भी डिपेंडेंसीज इधर सब देखिए ये चल यहाँ पर है, डिपेंडेंसीज का भी डिपेंडेंसीज इंस्टॉल होता है। तो इतने सारे रेफरेंस बन जाएंगे और यहाँ पर इतने सारे फोल्डर बन जाएंगे। तो आपको क्लियर हुआ गया, यहाँ पर मेन पैकेज होते हैं और यहाँ पर मेन पैकेज के साथ उसके डिपेंडेंसीज का भी पैकेज का रेफरेंस यहाँ पर package lock dot JSON file में होता है, जो लॉक कर लिए गए, इंस्टॉल हो चुके हैं, उसका रेफरेंस यहाँ पर है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा मिनिमाइज करते हैं। अब ये चीज़ यहाँ पर समझिए कि जो नोड मॉड्यूल है, ठीक है, नोड मॉड्यूल बहुत हेवी फोल्डर होता है, बहुत हेवी फोल्डर होता है, एमबी में होता है। आप इसको मान लीजिएगा आपको किसी दोस्त को अपना प्रोजेक्ट शेयर करना है या फिर पेन ड्राइव में देना है, चाहे आप चाहते हैं कि अपलोड करके उसको दे दें, तो इसको कैसे देंगे, तो बहुत हेवी होता है। तो आप एक काम कर सकते हैं, इसको डिलीट कर दीजिए। ये डिलीट कर सकते हैं नोड मॉड्यूल फोल्डर को, और इन दोनों फाइल को रखिए, इसको डिलीट नहीं होना चाहिए क्योंकि इसका सबका रेफरेंस इसके पास है। अब डिलीट करके दे दीजिए। अब बोल, बोलिए कि आप वहाँ पर अपने प्रोजेक्ट को ओपन करके और यहाँ पर टर्मिनल में जाकर, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, टर्मिनल में नया टर्मिनल ओपन करके यहाँ पर लिखिए npm install, ठीक है, और इंटर हिट करेंगे तो अपने आप यहाँ से सारे पैकेजेस का रेफरेंस उठाएगा और फिर से npm क्या करेगा कि इन सारे पैकेजेस को इंस्टॉल कर देगा फिर से उस प्रोजेक्ट में, ठीक है, और नोड मॉड्यूल फिर से फोल्डर बन जाएगा और उस फोल्डर के अंदर सारे फोल्डर फिर से दोबारा बन जाएंगे, ठीक है। आप खुद से भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। आप क्या करिए, इस फोल्डर को डिलीट कर दीजिए और npm install लिखिए। इंटरनेट चलते रहना चाहिए, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसको डिलीट करिएगा और npm install करिएगा, अपने आप फिर से फोल्डर बन जाएगा और आप के अंदर ये सारे फोल्डर फिर से दोबारा बन जाएंगे, बशर्ते कि ये दोनों फाइल जरूर होना चाहिए, यहीं से रेफरेंस उठाएगा। तो इस तरीके से हम अपने प्रोजेक्ट को एक दूसरे से शेयर करते हैं, npm folder को नहीं, नहीं देते हैं, ठीक है। दूसरा चीज़ कि प्रोजेक्ट में डेवलपमेंट करते टाइम अलग अलग कोई थर्ड पार्टी पैकेज भी इंस्टॉल करेंगे तो उसका भी रेफरेंस यहाँ पर बनेगा, उसका भी फोल्डर यहाँ बन जाएगा। तो अब जब डिलीट कर देंगे, मान लीजिए कि आपने प्रोजेक्ट डेवलप किया है, उसमें थर्ड पार्टी बूटस्ट्रैप, जेक्वेरी सब इंस्टॉल कर रखा आपने, ठीक है, तो उसका भी तो फोल्डर इसमें बना होगा, इसको डिलीट कर देंगे तो भी गायब हो जाएगा। तो लेकिन उसका रेफरेंस यहाँ पर रहेगा package json फाइल के अंदर, इसे घबराना नहीं। जैसे मान लीजिए कि मैं यहाँ पर एक पैकेज इंस्टॉल करता हूँ, देखिए लिखता हूँ N P M install bootstrap और इंटर हिट करता हूँ। देखिए अभी यहाँ पर बूटस्ट्रैप इंस्टॉल नहीं है और यहाँ पर बूटस्ट्रैप का फोल्डर भी नहीं है। बी के अंदर चलिए, बूटस्ट्रैप का फोल्डर नहीं है, देखिए सी आ गया, बी के अंदर बूटस्ट्रैप का फोल्डर नहीं है। देखिए अब तुरंत इंस्टॉल होगा तो यहाँ पर बन जाएगा बूटस्ट्रैप। देखिए यहाँ पर बन के आ गया बूटस्ट्रैप अपने आप, और यहाँ पर इसको रिफ्रेश करिएगा तो इसे फोल्डर बन जाएगा, ठीक है। चलते हैं ऊपर बी में, कहाँ गया नोड मॉड्यूल को एक्सपेंड करिए और यहाँ पर बी के अंदर बूटस्ट्रैप आपको मिल जाएगा। देखिए बूटस्ट्रैप आ गया, तो ये बूटस्ट्रैप इंस्टॉल हो गया और यहाँ पर रेफरेंस भी ऐड हो गया। अगर आप कोई पैकेज इसको अनइंस्टॉल करना है तो आप लिख दीजिए यहाँ पर npm, तो सारा काम npm का ही है, npm uninstall, ठीक है, बूटस्ट्रैप।
इंटर हिट करिए, देखिएगा ये अपने आप गायब हो जाएगा ये लाइन, और यहाँ से फोल्डर गायब हो जाएगा। रिफ्रेश करिएगा तो देखिए गायब हो गया, और यहाँ से फोल्डर भी गायब। तो इस तरीके से ये मैनेज करता है एनपीएम, ठीक है। अब अगला पॉइंट जो आउट ऑफ स्कोप है, अच्छे समझिए इसको। देखिए अब इस पैकेजेस के अंदर आप कहीं कहीं देख रहे हैं कि कैरेट का साइन लगा हुआ है, ठीक है, और कहीं कहीं देखिए टिल्ड का साइन लगा हुआ है। इसका मतलब क्या है, इसको समझ लेकर समझिए कि कोई भी वर्जन होता है वो वर्जन थ्री डिजिट में होता है। देखिए 16.0.0, तो थ्री डिजिट में जो डिजिट होता है उसका रोल होता है, पहले वाले का मतलब होता है मेजर पार्ट, मेजर डिजिट, बीच वाले को बोलते हैं माइनर और लास्ट वाले को बोलते हैं पैच। तब ये कब चेंज होता है, ठीक है। मेजर पार्ट का मतलब ये हुआ कि अगर मान लीजिए सिक्सटीन है अब सेवेंटीन आ गया तो मतलब बिल्कुल ही नया वर्जन आ चुका है, ठीक है, बिल्कुल ही नया वर्जन आ चुका है, बिल्कुल ही सिग्निफिकेंट न्यू फीचर आ गए हैं, बैकवर्ड कंपेटेबल नहीं रह पाएगा प्रोजेक्ट, ठीक है, डेवलपर असिस्टेंट की जरूरत पड़ जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर बीच वाले पार्ट में केवल चेंज हुआ है, मतलब वर्जन यही है और इसी में बीच वाले पार्ट में यहाँ पर वन आ गया, हो सकता है एक महीने के बाद चेक करिए, दो महीने के बाद देखेगा तो यहाँ पर वन आ, आ जा चुका रहेगा, ठीक है। इंस्टॉल करिएगा दोबारा एंगुलर सी एल आई तो, तो ये वन आ गया, तो इसका मतलब कि सेम वर्जन में कोई नया फीचर आया हुआ है, नया कोई फीचर आता है तो उसको रिलीज करते हैं लोग और यहाँ पर एक डिजिट बढ़ा देते हैं। एम के होता है कि एक से तीन महीने के बीच में एक नया रिलीज करते हैं लोग, माइनर वाला, ठीक, इसको माइनर बोलते हैं। पैच वाला, पैच वाला तो ऑलमोस्ट एवरी वीक होता है, ठीक है, और जो मेजर होता है वो एवरी सिक्स मंथ के बाद नया वर्जन देते हैं लोग, ठीक है। और लास्ट वाला जो होता है बग के लिए होता है, अगर कोई बग है तो उसको फिक्स करके और ये पैच एक बढ़ा देते हैं, तो ये बग फिक्सिंग के लिए होता है। तो तीन डिजिट हो गया ये, ठीक है। तो अब समझिए कैरेट और टिल का, देखिए अगर टिल लगा हुआ है तो अब मान लीजिए कि हम मैंने बता रहा अभी बता रहे थे कि यहाँ पे एनपीएम इंस्टॉल चलाइएगा, पैकेज इंस्टॉल करेगा, या फिर एनपीएम अपडेट चलाइएगा तो क्या करेगा, तो सब कुछ इंटरनेट से डाउनलोड करेगा। तो जैसे ही डाउनलोड करने जाएगा, इंस्टॉल करने जाएगा, तो जहाँ पर टिल लगा रहेगा तो केवल लास्ट वाला डिजिट को चेक करेगा कि इस वर्जन का लास्ट वाले में कोई पैच तो नहीं है ना, जो अवेलेबल होगा उसके हायर वर्जन का अवेलेबल होगा तो उसको इंस्टॉल कर देगा। और जहां पर कैरेट लगा होगा तो उसमें लास्ट के दो डिजिट में चेक करेगा कि इस दो डिजिट में कोई हायर वर्जन का अवेलेबल है क्या, 16.1.0 या फिर 16.1.2, इस तरीके से कोई अवेलेबल है क्या, तो उसको इंस्टॉल कर देगा। ये कैरेट का मतलब है कि लास्ट के दो डिजिट को चेक करेगा, और टिल्ड का मतलब होता है कि लास्ट के वन डिजिट को चेक करेगा। पहले वाला डिजिट को कभी चेक नहीं करेगा, क्योंकि पहले वाला डिजिट चेंज करने का मतलब ये हुआ कि पूरा का पूरा वर्जन चेंज हो जाएगा, ठीक है। अब अगर पूरा हटा दीजिएगा, ये भी हटा दिया हमने, तो एग्जैक्ट यही मिलना चाहिए तभी इंस्टॉल करेगा। तो ये इसीलिए हर में कैरेट और टिल लगा हुआ रहता है कि कोई हायर वर्जन का हो तो उसको इंस्टॉल कर दे।
तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि package json फाइल और package lock json फाइल का कितना इंपॉर्टेंट है। कोई भी पैकेज इंस्टॉल करते हैं तो इन दोनों फाइल पर बहुत डिपेंडेंसी है। ये यही दोनों फाइल उन पैकेजेस के रेफरेंस को रखते हैं। हटाइएगा नहीं काम करेगा, इंस्टॉल करिएगा तो यहाँ पर रहेगा ही रहेगा। जो आगे आने वाली वीडियो में बहुत सारे पैकेज इंस्टॉल करना भी हम सीखेंगे। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि क्या मतलब है package json फाइल और package lock dot json file का, क्यों यूज करते हैं, इसका क्या इंपॉर्टेंस है। फिर भी आपके माइंड में कोई भी कंफ्यूजन हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में शेयर करिए। अगर आप कॉर्पोरेट लेवल का ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आप हमारा लाइव क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर हम कॉर्पोरेट लेवल का बिल्कुल ही ट्रेनिंग देते हैं, जिसमें कि टाइप स्क्रिप्ट भी पढ़ाते हैं, आर एक्स एस लाइब्रेरी भी पढ़ाया जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, एपीआई इंटीग्रेशन सिखाया जाता है, angularmaterial, bootstrap, jQuery सब कुछ यूज करना सिखाया जाता है। एंगुलर 2 से लेकर लेटेस्ट वर्जन तक के सारे कंसेप्ट को पढ़ाए जाते हैं। इसके अलावा प्रोजेक्ट ट्रेनिंग दिया जाता है। प्रोजेक्ट ट्रेनिंग में बहुत ही बड़ा एप्लीकेशन ई कॉमर्स का लाइक फ्लिपकार्ट, अमेजन की तरह डेवलप करना सिखाया जाता है with all functionality like add to cart करना, पेमेंट गेटवे इंटीग्रेशन, एसक्यूएल सब कुछ सिखा दिया जाता है। तो जल्दी करिए, angular 16 का भी नया बैच ओपन हो रहा है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो हमारे वेबसाइट का लिंक है, विजिट करिए। मोबाइल नंबर्स भी अवेलेबल हैं, कॉल करके इंक्वायरी करिए और अपना बैच चूज करिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।